दोस्तों, लोग जब भी डेंजरस और मजबूत डॉग के बारे में सोचे तो उनके दिमाग में सबसे पहले pitbull का नाम आएगा। लेकिन कुछ ऐसी ब्रीड्स भी है जो कि pitbull से भी खतरनाक और मजबूत है। तो आइए जानते हैं कुछ ऐसी डॉग ब्रीड्स के बारे में जिनके आगे pitbull भी अपने घुटने टेक देता है। नंबर वन, कंगल। ये एक लार्ज साइज डॉग ब्रीड है जिसकी बाइट फोर्स 743 पीएसआई है, जो कि काफी ज्यादा मानी जाती है। इनका इस्तेमाल पालतू जानवरों की गार्डिंग में होता है। इनका साइज और एग्रेशन ही इन्हें एक बेस्ट गार्ड डॉग बनाता है। आपको बता दें कि pitbull और कंगल की फाइट में 100% कंगल ही जीतेगा, क्योंकि ये pitbull से साइज और ताकत में दो गुना ज्यादा होते हैं। ना ही सिर्फ pitbull, ये दूसरे डॉग से भी दो कदम आगे होते हैं। और ये भी सच है कि pitbull कंगल डॉग को एक बार भी नहीं काट पाएगा और कंगल इस फाइट में आसानी से जीत जाएगा। दूसरे डॉग्स के मुकाबले इनकी बाइट फोर्स दुनिया में सबसे ज्यादा मानी जाती है और ये इतने खतरनाक होते हैं कि ये जहां पर काट ले उस जगह का मांस निकाल कर छोड़ते हैं। Number two, Boerboel. Boerboel के बारे में ऐसा भी कहा जाता है कि इनका इस्तेमाल शेरों का शिकार करने में किया करते थे। ये डॉग अपने पिछले पैरों पर खड़े होकर शिकार को नीचे जमीन पर धकेल देते हैं। एक बड़े बोयर बॉल का वजन 60 से 80 किलो तक हो सकता है, जो कि pitbull से काफी ज्यादा है। जितना ही इनका साइज बड़ा होता है, ये उतने ही एनर्जेटिक और पावरफुल भी होते हैं। ये डॉग pitbull से ज्यादा ताकतवर और स्ट्रांग होते हैं और साथ ही ये खतरनाक भी होते हैं। अब आप जरा सोचिए कि pitbull एक ऐसे डॉग के सामने खड़ा है जो कि उसके जैसा ही दिखता है, लेकिन साइज में डबल है, तो pitbull उसके सामने ज्यादा उछल कूद नहीं करेगा। लेकिन बोयर बॉल अपनी साइज, ताकत और एग्रेशन की वजह से pitbull से जीत जाएंगे। Number three, Central Asian dog, या फिर आप इन्हें आलाबाई डॉग भी कह सकते हैं। इनकी स्किन काफी मोटी होती है जो कि इन्हें डैमेज से बचाती है। इनका दिमाग ठंडा और ये अनाड़ी किस्म के होते हैं। वहीं pitbull साइज में छोटे, एनर्जेटिक और एक्टिव होते हैं। एक pitbull आसानी से हावी हो सकता है, लेकिन आलाबाई काफी एग्रेसिव और हावी हो जाए तो काफी चांस बनते हैं कि आलाबाई pitbull पर काबू पा लेगा। लेकिन जीत इस बार पर डिपेंड करती है कि पहले कौन अटैक करता है। Number four, Presa Canario. Pitbull और प्रेसा कैनेरियो दोनों ही स्ट्रॉन्ग और पावरफुल डॉग ब्रीड है और ये दिखने में भी लगभग एक जैसे दिखते हैं, लेकिन प्रेसा कैनेरियो pitbull से साइज में काफी बड़े होते हैं। उसके अलावा इन्हें कंट्रोल करना और ट्रेन करना काफी मुश्किल काम है। इन्हें ट्रेन करने के लिए एक स्ट्रॉन्ग और परफेक्ट एक्सपीरियंस वाले ट्रेनर की जरूरत होती है, क्योंकि ये काफी एग्रेसिव नेचर के होते हैं। जहां pitbull दूसरे जानवरों के लिए खतरनाक होता है, वहीं प्रेसा कैनेरियो इंसानों के लिए काफी एग्रेसिव होते हैं। ये अगर किसी को काट ले तो काफी गहरा जख्म दे सकते हैं। ये डॉग pitbull से काफी बड़े और खतरनाक होते हैं। pitbull और प्रेसा कैनेरियो की लड़ाई में कैनेरियो के जीतने के चांसेस काफी ज्यादा हैं। Number five, Tibetan mastiff. Tibetan mastiff का इस्तेमाल खासकर गार्डिंग के लिए किया जाता है, लेकिन ये फैमिली डॉग भी बन सकते हैं। ये एक लार्ज साइज और खतरनाक डॉग ब्रीड है, लेकिन जब इन्हें एज अ पेट रखा जाए तो शेर से खतरनाक ये डॉग काफी लवेबल नेचर के हो जाते हैं। अगर pitbull तिब्बतियन मैस्टिफ से फाइट करता है तो pitbull हार मानने वालों में से नहीं। इनका मजबूत जबड़ा इन्हें काफी ज्यादा ताकतवर बनाता है और इन ताकतवर जबड़ों से pitbull तिब्बतियन मैस्टिफ पर हमला करता है तो उसके जबड़े में सिर्फ तिब्बतियन मैस्टिफ के बाल ही आएंगे, उसके अलावा कुछ नहीं। pitbull लवर भले कुछ भी कहे, लेकिन सच तो यही है कि तिब्बतियन मैस्टिफ के लिए pitbull एक नमकीन नाश्ता है और कुछ नहीं। यहाँ तक कि dog fighting में यूज किए जाने वाले pitbull को भी तिब्बतियन मैस्टिफ आसानी से हरा सकते हैं। नंबर सिक्स rottweiler. Pitbull और रॉटवाइलर दोनों ही डेंजरस डॉग ब्रीड मानी जाती है। रॉटवाइलर एक हेवी डॉग ब्रीड है जो कि pitbull से लड़ने की ताकत रखता है। pitbull दूसरे डॉग को देखकर एग्रेसिव हो सकता है और खासकर तब जब उसके सामने रॉटवाइलर जैसी मजबूत और ताकतवर डॉग ब्रीड हो। रॉटवाइलर और pitbull की फाइट में pitbull एग्रेसिव होकर रॉटवाइलर पर हमला कर सकता है। रॉटवाइलर एक स्ट्रॉन्ग डॉग ब्रीड है और उनमें pitbull से ज्यादा ताकत होती है। अगर एक स्ट्रॉन्ग रॉटवाइलर अपनी पूरी ताकत लगाकर अटैक करे तो pitbull को हरा सकता है। रॉटवाइलर एग्रेसिव नेचर के होते हैं, जिस वजह से इन्हें गार्डिंग के लिए रखा जाता है। इनके दांत काफी तेज होते हैं और ये इतने तेज दांतों से pitbull को चोट पहुंचा सकता है।